नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PCS BABA में। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएँ, हार्दिक बधाइयाँ। दबा के खाओ पियो और दबा के बम पड़ाके फोड़ो, किसी की चिंता परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। बस रास्ते चलते हुए किसी आदमी पे फेंक फाक मत देना, मतलब थोड़ी अपना लिमिट में रख के हर कुछ करना है। और ये सब चलते रहेगा। वीडियो बनाने का मेन मकसद था कि बार बार आपके कमेंट्स आ रहे थे यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे कि सर आपने कहा था कि कुछ आप बताओगे एग्जामिनेशन रिगार्डिंग सीजीएल के एग्ज़ाम, तो आज हम कुछ कुछ मुद्दे पे बात करेंगे, JSSC CGL के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, JPSC में क्या हलचल चल रही है उसके रिगार्डिंग, फिर आपका जो टीजीटी पीजीटी टीचर का जो एग्जामिनेशन होने वाला था उसका क्या केस चल रहा, झारखंड दरोगा का क्या केस चल रहा, तो इन सब पे एक एक करके बात करते हैं। तो ऐसा अभी तो कुछ ठोस वैसा इन्फॉर्मेशन नहीं था, सब कुछ संभावना पे ही थी, क्योंकि मैंने कहा था कि हाई कोर्ट का जजमेंट आपका पंद्रह के आसपास आ जाएगा और मैं उसी का इंतजार कर रहा था कि हाई कोर्ट का जजमेंट आपका रमेश हांसदा वाला आ जाए, तो जिससे चीज़ें क्लियर होगी, फिर आपसे बात करने का भी एक मज़ा रहेगा, क्योंकि मैं आपको एक क्लियर रूप से हर कुछ बता सकूंगा, जिससे आप अपनी तैयारी को एक निश्चित स्पीड, एक धार दे सकोगे। लेकिन जजमेंट आया नहीं, हाई कोर्ट भी आप सभी को उलझा के रहना चाहती है, जैसे कि यहाँ के ब्यूरोक्रेट जैसे नौकरशाह या फिर पॉलिटिशियन आप सभी को उलझा के रखे हैं। आप देख ही रहे हो 2015 से लेके सीजीएल के नाम पे जो नौटंकी, जो तमाशा होते आया है। कभी-कभी तो मन करता है कि जो जो ब्यूरोक्रेट्स या फिर जो जो पॉलिटिशियन इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल है उन्हें उठाया जाए, उनके गले में जूते की माला पहना के गधे पे मतलब बैठा के पूरा रांची शहर घुमाया जाए। मतलब इतना इस तरह से ये लोग स्टूडेंट की लाइफ के साथ खेल रहे हैं। बाकी स्टूडेंट मतलब स्टेट में आप देखो बगल में, जिस बिहार को हम बीमारू स्टेट बोलते थे, जहाँ लोग रहने से डरते थे, मतलब रात में लोग निकलने से डरते थे कब कहाँ क्या हो जाएगा, आज वहाँ नौकिया नौकरियाँ की लिटरली बारिश हो रही है। मतलब 67 BPSC, 68 BPSC, 69 BPSC, फिर आपका बीएसएससी जो बिहार सीजीएल है, तो हर एग्जामिनेशन हो रहा और बहुत ही स्पीड से रिक्रूटमेंट हो रही है। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ विजन नहीं है। तो अभी हाई कोर्ट का जो जजमेंट नहीं आया उसके अनुसार मैंने पहले भी कहा था, अगर आपको याद होगा, कि सीजीएल मुझे नहीं लगता इस साल होगा। और अभी भी मैं यही कह रहा हूँ कि अब मुझे नहीं लगता कि झारखंड का कोई भी एग्जामिनेशन, चाहे वो आपका सीजीएल हो या फिर JPSC हो या फिर टीचर्स का आपका एग्जामिनेशन हो या फिर दरोगा वाला कोई भी अब इस साल होने से रहा। लेकिन हाँ, एक चीज़ और है, इससे आपको बहुत ज़्यादा हॉपलॉस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपको उम्मीद खोने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगले साल एग्जामिनेशन होंगे और ये कंफर्म है, ठीक है। तो उसके लिए आपको तैयार होना होगा। और अभी हाई कोर्ट का जो डिसीजन में आने में जो लेट हो रहा है रमेश हांसदा केस में, सबसे बड़ा रीज़न है कि आप देखोगे त्यौहार पे त्यौहार, उधर दिवाली मतलब दुर्गा पूजा हो गई, अभी दीपावली हो गई, फिर छठ पूजा है, तो उसके चलते भी हो सकता है डिले हो रहा होगा। और छठ पूजा के बाद मतलब अगले महीने आपको हो सकता है डिसीजन देखने को मिले, तो उसके बाद एक क्लियर कट विजन आपके सामने होगा।
तो अगर आप इसी पे फोकस हो, मैंने जैसे कि पहले भी कहा है, अगर बाकी एग्जामिनेशन की भी आप देख रहे हो तो अभी दो तीन महीना आप निश्चिंत होके अगर बिहार सीजीएल का भरा है आपने या फिर सेंट्रल सीजीएल का जिसका एग्जामिनेशन दिसंबर में है, तो अभी आप निश्चित होके आंख बंद करके उसकी तैयारी कर सकते हो, क्योंकि प्री इस बार है ना, पहले प्री आपको क्वालिफाई करना है फिर मेंस का सोचना है। तो अगर आपने अच्छी तैयारी कर ली, अगर सीजीएल जो सेंट्रल सीजीएल उसकी प्री क्वालिफाई कर ली, तो मेंस के लिए आपको अच्छा खासा टाइम मिलेगा और लगभग अच्छी खासी सीटें भी इस बार सीजीएल में निकली है, तो उसमें आपको फोकस करना चाहिए, क्योंकि फिलहाल में कोई एग्जामिनेशन होने से रहा। अगर JPSC की बात करें तो इंटरव्यू का शेड्यूल निकला था दो तीन दिन पहले, लेकिन 11th JPSC रिगार्डिंग अभी कुछ भी अपडेट नहीं है। JPSC का भी फॉर्म मुझे लगता है अगर निकलना भी होगा तो इस साल के लास्ट तक होगी और एग्जामिनेशन होना भी होगा तो मार्च अप्रैल, मतलब तीन चार महीने आपके JPSC के लिए भी मिनिमम से मिनिमम अभी लगेंगे। तो इस बीच में JPSC के अगर आप कैंडिडेट हो पीसीएस को, तो आपके लिए तो तीन चार महीने भी बहुत ही कम है, क्योंकि उसकी अगर आप सही से तैयारी करते हो तो छः से सात महीने लगेंगे। आपके पास अच्छा है कि आप आंसर राइटिंग लिखो टॉपिक वाइज, आप उसका सॉल्यूशन लिख सकते हो। कुछ कुछ मैंने बताया भी है आंसर राइटिंग कैसे करना है, उसका वीडियो भी अपलोडेड है। सिंपल आंसर भी एक दो दिन में मैं डाल दूंगा। तो बाकी यही सब अपडेट है, और अगर कुछ ऐसा अपडेट आता है तो मैं आपको बताऊंगा। तब तक आप पढ़ते रहो और तैयारी भी साथ साथ करते रहो, मतलब त्यौहार भी मनाओ, लेकिन अपना जो मेन मकसद है, मेन गोल है, इस मोटिव के साथ पढ़ना है कि अगले बार जो हमारी दिवाली होगी या फिर हमारा होली होगा, हमारा दुर्गा पूजा जो भी होगा, वो हम मनाएंगे अपने इनकम से, अपने सैलरी से। तब अलग ही मज़ा आएगा आपको। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।